हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर CricPlex पर। और इस वक्त हम हाजिर हैं T20 world cup का मैच नंबर आठ लेकर, और ये मैच ग्रुप ए का बहुत ही शानदार होगा, इसी हम उम्मीद करते हैं। और ये मैच भारत और आयरलैंड के बीच होगा। इस मैच के हम प्रीव्यू के बारे में, इस मैच के विश्लेषण के बारे में हम चर्चा करेंगे और इस चर्चा के लिए हमारे बीच में इस दौरान मौजूद हैं दीपक अग्रवाल जी, दाजी, और आइए उनसे बात करते हैं। Welcome sir, यहाँ पे आपका एक बार फिर।
Thank you thank you so much Sanjay ji.
बहुत ही बड़ा मैच, भारत पहला मैच खेलने जा रहा है T20 world cup में। ओपोनेंट टीम की बात करें तो आयरलैंड है, और आयरलैंड को भी हम कह सकते हैं कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका। कई बार T20 world cup में उन्होंने अच्छी टीमों को हराया, इनफैक्ट पाकिस्तान जैसी बड़ी टीम को भी। तो दोनों टीमों के लिए कितना अहम है ये मुकाबला?
देखिए world cup का पहला मुकाबला है और कोई कोई भी किसी भी टीम के लिए पहला मुकाबला काफ़ी अहम होता है, चाहे भारत हो चाहे वो आयरलैंड हो, दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मुकाबला है ये। और इस मुकाबले में देखने वाली बात यह है, ये सेम पिच पे हो रहा है जहाँ पे पिछला मैच हुआ था अफ्रीका और श्रीलंका के बीच।
बिल्कुल।
तो देखने की बात ये होगी कि यहाँ पे बॉलर कौन से महत्वपूर्ण रहेंगे किस टीम के लिए।
सही कह रहे हैं आप, क्योंकि ये जो विकेट है वो Nassau Cricket Stadium की विकेट है, और जहाँ पे कल हमने देखा एक मैच, बहुत ही लो स्कोरिंग मैच हुआ। ऐसा लगा कि उसी पटरी पे अगली भी टीम जा रही थी, जैसा कि श्रीलंका ने बनाए थे सतहत्तर, और ऐसा लग रहा था कि शुरुआती दौर में शायद थोड़ा सा बेहतर बॉलिंग करती तो श्रीलंका भी आ सकती थी उस मैच में। हालांकि चार विकेट उन्होंने जरूर लिए थे। थोड़ी सी बाउंसिंग विकेट है और स्लो विकेट है, तो परेशानी हो रही है खेलने में, और ऐसा दोनों कप्तान ने कहा मैच के बाद कल।
देखिए, मैं जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि थोड़ा वेदर का बहुत प्रभाव है पिचों पर, और ये नई पिच है तो अभी तक इसका आ, किसी को अनुमान नहीं लगा था कि ये पिच कैसे कैसी जाएगी। लेकिन जैसे कि कल हमने मैच देखा, वहाँ पे ये पिच काफ़ी बाउंसी थी और मैच के साथ साथ स्लो हो रही थी। हालांकि उनका जो फैसला था बैटिंग लेने का वो बिल्कुल ही सही था, बट वो बोर्ड पे रन नहीं लगा पाए, किसी कारणवश कोलैप्स हो गई टीम। और आपने देखा था सत्तर रनों के बाद भी दूसरी टीम ने वो सत्रह ओवर में चेज़ किया। तो ऐसा ही कुछ हमें देखने को आज यहाँ पे भी मिल सकता है।
बिल्कुल
मेरे मेरे को लगता नहीं कि ये बड़े रनों के पीछे है।
राइट, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि अगर आप देखें उस अठहत्तर रनों का पीछा करने उतरी टीम को सत्रहवें ओवर तक जाना पड़ा और बीच में कुछ कैचेस भी छोटे। लेकिन हम बात करें यहाँ पर आ, कल जो आ, मैच होगा उसमें भारत का मैच आयरलैंड के साथ, आ, क्या लगता है आपको कि थोड़ी सी आ, जो टीम है इस बार कई ऐसे चेहरे हैं जिनको पहली बार world cup में मौका मिला है, बताओ सैमसंग के कह सकता हूँ, और वहाँ पे Shivam Dube हैं। प्लेइंग इलेवन पे आपका क्या नज़रिया रहेगा खासकर भारतीय टीम पर?
जैसे कि आयरलैंड के अगेंस्ट मैच है तो मेरे ख्याल से वो लोग मौका देंगे, सभी नए चेहरों को मौका देंगे। और देखने योग्य बात यह है कि अगर वहाँ संजू सैमसंग भी है और Shivam Dube भी हैं तो वो अभी अभी आईपीएल खेल के आए हैं, बड़े प्लेयरों के साथ खेल के आए हैं, तो उनको ऐसा अनुभव है कि बड़े मैचेस में कैसे खेलते हैं। और रही बात आयरलैंड की, तो आयरलैंड में काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, जैसे होजे लिटिल है, उन उनका भी अच्छा एक्सपीरियंस रह चुका है, आईपीएल खेलते हैं।
बिल्कुल राइट,
Paul Stirling है, वो भी एक बड़ी लीगों का हिस्सा है। तो आ, कम ना आके कि आयरलैंड कम है, तो ऐसी टीमें कभी भी मतलब छुपे रुस्तम की तरह आ, आती हैं और बड़ी बड़ी टीमों को हरा देती हैं।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा ये वो टीम है आयरलैंड जो लगातार काफी अरसे से world cup खेल रही है और इनके जो तरकश के तीर हैं, जैसा कि दीपक जी ने नाम बताए, और उसमें आ, मैं समझता हूं कि कैप्टन Paul Stirling का और इसके अलावा ट्रैक्टर एक नाम है जो जो बिल्कुल Harry Tector, वो भी एक ऐसा चेहरा है जो कभी भी पलटवार कर सकते हैं।
हैरी सर, तो इनमें हैरी हैं, एक डॉकरेल है जो कि बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर हैं। तो टीम में कोई कमी नहीं है कि ये टीम एक अनुभव की ज़रूर मैं कहूँगा अगर हम कंपेयर करते हैं तो इंडिया से, अदरवाइज़ जो ये अपनी लीग की तो सबसे जो इस लीग में टीमें आती है उनमें से ये सबसे सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ टीम मानी जाती है, क्योंकि इनके पास बॉलर भी बहुत अच्छे हैं, डॉकरेल अच्छी बॉलिंग करा लेते हैं, फिर लिटिल है, फिर एक अडायर है, बहुत ही अच्छे बॉलर है। और सबसे बड़ी बात आयरलैंड के साथ प्लस पॉइंट ये है कि आयरलैंड को ऐसी पिचों पे खेलने की आदत है, तेज और बाउंसी पिचों पे खेलने की आदत है, तो उनके लिए ये नया नहीं होगा, बल्कि इंडिया के लिए थोड़ा सा नया होगा।
बिल्कुल तेज और बाउंसी विकेटों पर खेलते हैं वो।
तो हमें ये देखना है कि इंडिया इसको कैसे टैकल करती है। हालांकि वर्ल्ड की नंबर वन टीम है इंडिया, लेकिन फिर भी हम जैसे कि क्रिकेट एक अनिश्चितताओं का गेम है, हमें पता नहीं है सामने वाला कैसे पलटवार करेगा या सामने वाले का दिन, कई बार दिन की भी बात होती है कि दिन आज किसका अच्छा है, तो लेकिन आपको एक ये अच्छा मैच देखने को मिलेगा कल।
हालांकि अगर आप ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो क्या लगता है आपको यशस्वी के साथ वहां पर आ सकते हैं बैटिंग में Virat Kohli या Rohit Sharma ही?
नहीं नहीं, रोहित Rohit Sharma ही सर ओपनिंग करेंगे, क्योंकि जैसे वो, क्योंकि Virat Kohli ने स्पष्ट किया कि वो कितना कंफर्टेबल है सेकंड वो दूसरे पायदान पे आके, तो और Rohit Sharma काफ़ी समय से ओपनिंग कर रहे हैं भारत के लिए, और निसंकोच रोहित और यशस्वी ही उसमें करेंगे।
एक और बॉलिंग दृष्टिकोण से आप क्या कहना चाहेंगे, क्या यजवेंद्र चहल या कुलदीप, किसको मौका मिलेगा? दो को तो मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि बाउंसी विकेट है।
सर
तो
कल देखिए ये बॉलर्स की विकेट है और मेरे ख्याल से एक लेग स्पिनर होना आवश्यक है टीम के लिए, तो चहल की तरफ वो लोग जाना चाहेंगे।
टॉस जीतकर कैप्टन की क्या चॉइस रह सकती है मैच में?
देखिए दोनों अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया तो मेरे ख्याल से अगर टॉस जीतेगा तो बल्लेबाजी करना चाहेगा, जबकि अगर आयरलैंड टॉस जीतेगा, जैसे कि आपने कहा कि ये जैसे हम देख रहे हैं कल के मैचेस में भी हमने देखा ये बॉलिंग पिच है, अगर कोई भी टॉस जीतता तो उसको लेनी तो पहले बैटिंग ही चाहिए, ताकि ये वक्त के साथ खेल खेल के साथ जैसे जैसे खेल होगा पिच स्लो होती जाएगी, स्लो होने के साथ साथ दूसरी टीम को थोड़ा सा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा।
बिल्कुल, और जाने से पहले मैं जरूर एक अहम सवाल करना चाहूँगा, वो सवाल जो हर भारतीय ही नहीं पूरे विश्व में उस क्रिकेटर के चहेते हैं, वो जरूर याद करेंगे। Rishabh Pant कम बैक करके आए और प्रैक्टिस मैच में अगेंस्ट द बांग्लादेश शानदार हाफ सेंचुरी, क्या उनको नज़रअंदाज करेंगे Rohit Sharma या एक मैं कह सकता हूँ ऐसा कमबैक शायद भारतीय टीम में उस परेशानी से, वो एक्सीडेंट जो उनके साथ हुआ उसके बाद आईपीएल में अच्छा खेला, प्रैक्टिस मैच में 50 बनाया, मुझे लगता है कि बतौर कीपर Rohit Sharma की वो पहली चॉइस हो सकते हैं।
बट बिल्कुल सर, इसमें कोई आ, कोई भी दो राय नहीं है कि कल आपको वो हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि जिस फॉर्म में वो आईपीएल में थे और जिस फॉर्म में वो अभी चल रहे हैं, वो मेरे को लगता नहीं कि अभी कोई और उनकी जगह ले सकता है।
सही कहा आपने। और जी हाँ दोस्तों, मैं इतना ही कहना चाहूँगा, ये मैच बहुत ही अच्छा है। कल ठीक ये मैच जो होगा भारत के समय के अनुसार 8 बजे, और ये यूएसए के जो मैदान है ये थोड़े से बड़े भी हैं, रन भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से नहीं आ रहे हैं, विकेट उस तरह से जो खेल रही है वो स्लो विकेट है, बाउंसी विकेट है, परेशानी है, लेकिन जैसे जैसे ये खेल आगे बढ़ेगा टीमों को आदत सी लग जाएगी और थोड़ा आप एक्सपीरियंस हो जाएंगे किस तरह की ये विकेट है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए दीपक जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और बने रहिए हमारे साथ CricPlex पर हर एक मैच की अपडेट के साथ और मैच की प्रीव्यू के साथ हम आपके साथ जुड़े रहेंगे।
धन्यवाद।
इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बने रहे इस टी ट्वेंटी world cup में हमारे साथ। धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद।